नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Abhay Kumar Sharma और आज हम लोग बात करेंगे geometry nodes में डेटा कन्वर्जन के बारे में। डेटा कन्वर्जन यानी कि एक डेटा टाइप जब दूसरे डेटा टाइप में कन्वर्ट होता है, या जब हम लोग एक सॉकेट को, एक डेटा टाइप के सॉकेट को दूसरे डेटा टाइप के सॉकेट में जब हम लोग कनेक्ट करते हैं तो क्या होता है, वो कैसे कन्वर्ट होता है, उसके बारे में हम लोग आज बात करेंगे। तो आ, मैंने एक लिस्ट कंपाइल किया और ये बहुत ही लंबा हो गया क्योंकि हम लोग यहाँ देखने वाले, मान लीजिए इंटीजर है तो इंटीजर जब फ्लोट में कन्वर्ट होता है तो क्या होता है, जब बुलियन में होता है तो क्या होता है। तो ऐसे अगर हम लोग चेक करें तो ये काफ़ी लंबा हो गया और ये देख के मुझे बहुत डर लग रहा है कितना मैं कैसे कवर करूँगा। लेकिन अगर आप इसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है अगर वो आपको समझ में आ गया तो फिर आप खुद से अपना दिमाग यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। तो इसको यहाँ पे मैं खोल लेता हूँ टेक्स्ट एडिटर में। तो सबसे पहले है इंटीजर से जब डेटा फ्लोट में कन्वर्ट होता है तो क्या होता है। तो यहाँ पे मैं एक इंटीजर ले लेता हूँ पहले, इंटीजर, ठीक, और फ्लोट, फ्लोट में जैसे मान लीजिए कि पोजीशन ले लिया मैंने, ठीक है, सेट पोजीशन, सेट पोजीशन, ठीक। इसमें तो कोई फ्लोट है नहीं, फ्लोट है ये वेक्टर में है, तो इसको हम लोग अलग कर लेते हैं। तो उसके लिए मैं ये यूज़ कर सकता हूँ, ठीक। तो सपोज़ अगर मैं इसको यहाँ पे अभी कनेक्ट कर दूँ तो देखिए क्या होता है, ध्यान से देखिए। ये कलर क्या है, ग्रीन है। ये कलर क्या है, ग्रे है। ग्रीन कलर इंटीजर को रिप्रेजेंट करता है, ग्रे कलर फ्लोट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो ये अभी जो इंटीजर से ये कन्वर्ट हो रहा है फ्लोट के अंदर, और यहाँ पे आपको ये जो लाइन है इसमें भी आपको ये ट्रांजिशन दिख रहा होगा कलर्स का, ठीक है। तो यहाँ पे कन्वर्जन हो रहा है। अब कन्वर्जन हो रहा है तो क्या हो रहा है, इसका मतलब क्या है, ये हम लोग को समझना है। तो इसको ऐसे समझ सकते हैं कि इसका जो डेटा है वो इस इसका डेटा का जितना कैपेसिटी है इंटीजर का, वो फ्लोट में जा रहा है। और फ्लोट को और इंटीजर को आप इस तरीके से समझ सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए एक ग्लास है, ठीक, इस ग्लास का एक कैपेसिटी है वाटर को अपने अंदर होल्ड करने का। ऐसे मान लीजिए कि एक जग है आपके पास, ठीक है, जिसमें कि ज़्यादा डेटा इसमें आ सकता है। यह है मेरा सुंदर सा जग, ठीक है। तो ऑब्वियसली इसके अंदर जो कैपेसिटी है पानी स्टोर करने का वो ग्लास से ज़्यादा है, ठीक है। तो अगर मैं अगर मान लीजिए कि जो जग है वो खाली है और ग्लास भरा हुआ है, और इसका डेटा अगर मैं इसमें डालता हूँ, पानी अगर मैं डालता हूँ, तो ये आराम से इसके अंदर चला आएगा, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं क्योंकि इसके अंदर बहुत स्पेस है।
लेकिन अगर मान लीजिए कि जग भरा हुआ है और ग्लास खाली है, और अगर मैं जग का पानी अगर मैं ग्लास में डालूंगा तो क्या होगा, एक लेवल तक इसमें आएगा, उसके बाद क्या होगा, ये ओवरफ्लो हो जाएगा पानी सब, ठीक है। तो डेटा कन्वर्जन में भी यही होता है, और यहाँ पे जब ऐसा होता है तो इसको हम लोग बोल सकते हैं डेटा लॉस, ठीक है, या डेटा ट्रंकेशन भी बोलते हैं इसको, ट्रंकेशन, ट्रंकेशन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो इंटीजर है ज़ीरो वो जी में इंटर हो रहा है, ठीक है। और एक चीज़ और बताता हूँ मैं आपको कि जो फ्लोट होता है, फ्लोट जैसे इंटीजर है, इंटीजर में क्या है, zero one two three four whole numbers होता है, जबकि इंटीजर में क्या होता है, ये फ्लोट में क्या होता है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो से मान लीजिए स्टार्ट हुआ तो zero point zero zero one हो सकता है, zero point zero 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 two हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अब फ्लोट में सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ क्या होता है कि अगर आप दो वैल्यू अगर मैंने यहाँ पर ले लिया, सपोज ज़ीरो ले लिया और वन ले लिया, इसके बीच में कितने नंबर्स हैं, अगर ये डेसिमल में अगर जाता है तो infinite number, infinite amount of numbers हो सकते हैं इसके अंदर। ये डिपेंड करता है कि आपका प्रिसीजन कितना है, ठीक है। इन्फिनिट नंबर्स है ज़ीरो और वन के बीच में, तो इसमें बहुत स्पेस है इसको होल्ड करने के लिए, इंटीजर को होल्ड करने के लिए। लेकिन अगर हम लोग फ्लोट को इंटीजर में कन्वर्ट करेंगे तो प्रॉब्लम होता है, क्योंकि तब यहाँ पे डेटा लॉस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हम लोग डेसिमल में वैल्यू है हमारे पास, लेकिन अगर लेकिन अगर हम लोगों ने इसको इंटीजर से कनेक्ट कर दिया तो, तो अगर मान लीजिए इसको नहीं कनेक्टेड है तो आराम से आप इसको जी में ऐसे स्मूथली ऊपर नीचे कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास बहुत सारा कैपेसिटी है डेटा होल्ड करने का। लेकिन अगर मैं इसको इंटीजर में डाल दूं तो, और इसको अगर मैं करूं तो देखिए कितना रफ तरीके से चल रहा है, ठीक है। एक एक यूनिट आगे बढ़ रहा है, एक एक मीटर समझिए यहाँ पे, एक एक यूनिट, ठीक है। तो इंटीजर में ये कैपेसिटी नहीं है कि ज़ीरो और वन के बीच में कुछ है वहाँ पे वो चला जाए, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ आपको समझना है, तो डेटा कन्वर्जन में ये चीज़ हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो हम लोगों ने चेक किया कि डेटा जो है इंटीजर से फ्लोट में होने पे क्या होता है, अगर इंटीजर से बूलियन में करना हो तो क्या होगा। तो बूलियन जो है वो और छोटा समझ लीजिए, जैसे कि हम लोगों ने अभी ग्लास के बारे में बात किया कि हमारा जो इंटीजर है वो ग्लास है, तो जो बूलियन है वो बहुत ही छोटा है, एक चम्मच समझ सकते हैं उसको आप, चम्मच, इसमें बहुत ही कम डेटा होता है, ठीक है। तो ये डेटा क्या हो सकता है, ज़ीरो हो सकता है, वन हो सकता है, ठीक है, या ये ट्रू, ये ज़ीरो मतलब फॉल्स, तो इसको यहाँ पे हम लोग लिखेंगे फॉल्स हो सकता है या ट्रू हो सकता है, नो हो सकता है या येस हो सकता है।
ब्लैक हो सकता है, वाइट हो सकता है। तो ये इस तरीके से काम करता है, ठीक है। एक तरफ आपका एक स्टेट है, दूसरी तरफ दूसरा स्टेट है, ठीक है। तो इसको डिलीट करता हूँ मैं। तो अगर हम लोग को बूलियन में कन्वर्ट, यहाँ पे देखिए एक बूलियन है अपने पास, तो अगर हम लोग इसको यहाँ पे कनेक्ट करें तो क्या होगा, ज़ीरो वन ज़ीरो वन पे काम कर रहा है, उसके बाद काम नहीं कर रहा, क्योंकि बूलियन जो डेटा है यहाँ पे उसको सिर्फ ज़ीरो और वन ही समझ में आता, ठीक है, ज़ीरो और वन इतना ही समझ में आ रहा है। इसके बाद क्या, इंटीजर टू स्ट्रिंग, तो स्ट्रिंग के बारे में बात करते हैं। स्ट्रिंग मतलब टेक्स्ट, जैसे कि यहाँ पे टेक्स्ट लिया मैंने और यहाँ पे मैं एक स्ट्रिंग लेता हूँ, स्ट्रिंग टू कर्व्स, ताकि हम लोग इसको व्यू पोर्ट में देख पाएँ। तो सपोज़ यहाँ पे मैंने कुछ लिखा हेलो, ठीक है, और इसको फिल करते हैं तभी तो मालूम चलेगा ठीक से, फिल फिल कर, तो यहाँ पे अपना ये स्ट्रिंग आ गया, ठीक है। तो <clears throat> एक इंटीजर लिया मैंने यहाँ पे, इंटीजर अपना इंटीजर है यहाँ पे। <clears throat> इसको अगर मैं स्ट्रिंग से कनेक्ट करूँ तो क्या होगा, ये काम नहीं कर रहा है, ये डायरेक्टली कनेक्ट नहीं कर सकते हम लोग ज्योमेट्री नोड्स में। और यहाँ पे क्या डेटा टाइप्स है यहाँ पे ऑलरेडी, ठीक है, कोई बात नहीं। तो ये जो इंटीजर है ये डायरेक्टली इसमें कनेक्ट हम लोग नहीं कर सकते, लेकिन इसके लिए एक स्पेशल नोड है जिसको हम लोग बोलते हैं वैल्यू टू स्ट्रिंग, ठीक है। इसके बाद इसको हम इसे कनेक्ट कर सकते हैं। तभी क्या होगा, जो भी आप नंबर यहाँ पे टाइप कर, टाइप करेंगे वो यहाँ पे स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो गया। स्ट्रिंग कहने का मतलब क्या हुआ, टेक्स्ट, यानी कि इसको डिलीट कर देते हैं यहाँ से, या इसको नीचे रखता हूँ मैं फ़िलहाल। ओके, अगर मान लीजिए कि मुझे, आपको दिख रहा है ये नंबर कि 37 लिखा हुआ है, लेकिन एक्चुअली में ये स्ट्रिंग है। कहने का मतलब अगर मैं इसमें ऐड करूँ तो कैसे ऐड होगा, यानी कि स्ट्रिंग एडिशन की बात मैं कर रहा हूँ या स्ट्रिंग कॉन्कैटेनेशन बोलते हैं, तो कैसे आ, काम कर सकता है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। सपोज़ कि ये मैंने ले लिया, ये फाइव है, ठीक, और शिफ्ट डी किया मैंने तो अपने पास दूसरा आ गया, इसको हम लोग सिक्स कर दिया। अभी इसको और इसको अगर मैं कनेक्ट करूँगा तो क्या ये इलेवन होगा या फिफ्टी सिक्स होगा। इसके लिए हम लोग एक जॉइन स्ट्रिंग यूज़ कर सकते हैं, जॉइन स्ट्रिंग, इसको यहाँ पे डालेंगे स्ट्रिंग में, और इसको अगर मैं यहाँ पे डालूंगा तो ये बन जाएगा फिफ्टी सिक्स। तो ये स्ट्रिंग एडिशन इस तरीके से होता है। अरिथमेटिक एडिशन अलग होता है। अरिथमेटिक एडिशन के लिए आपको ऐड नोड, ये मैथ फंक्शन यूज़ करना पड़ेगा, मैथ। यहाँ पे इसको आप ऐड करेंगे तो ये ऐड हो जाएगा, ठीक है, ये इलेवन हो गया। ये अरिथमेटिक एडिशन है, ये हम लोग यहाँ पे नहीं कर रहे हैं। हम लोग क्या कर रहे हैं, स्ट्रिंग एडिशन या स्ट्रिंग कॉन्केटेनेशन बोलते हैं इसको। ओके, तो ये हम लोग इंटीजर से स्ट्रिंग में हम लोग कन्वर्ट कर रहे हैं। हम लोग स्ट्रिंग से इंटीजर में शायद कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे क्योंकि वैसा कोई फंक्शन यहाँ पे अलाउड अभी नहीं है। <clears throat> ठीक है, उसको देखेंगे हम लोग बाद में। आ, इसके बाद क्या है, स्ट्रिंग के बाद है इंटीजर टू वेक्टर। वेक्टर तो खैर कोई बड़ी बात नहीं है, आसान है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, इसको डिलीट करते हैं। तो <clears throat> सिंपल हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे सेट पोजीशन, क्योंकि उसमें एक वेक्टर है सेट पोजीशन, यहाँ पे पोजीशन भी है ऑफसेट भी है। तो इसको मैं ज़ीरो कर देता हूँ या वन कर देता हूँ, तो इसको मैं वेक्टर से कनेक्ट कर सकता हूँ। तो क्या हुआ, यहाँ पे ये मूव तो हो रहा है, लेकिन ये एक्चुअली क्या हो रहा है कि यहाँ तो आपको ये समझना है कि कितने डायमेंशन है, कितने वैल्यूज़ का डेटा है। तो यहाँ पे एक्चुअली क्या हो रहा है कि अगर हम लोग देखें इंटीजर में, तो इंटीजर में एक ही डायमेंशन है, ठीक है, ज़ीरो है या टू है या जो भी है, वो वन सिंगल डायमेंशन है, ठीक है। यहाँ पे टू लिखा हुआ, तो यहाँ पे मैं टू लिख देता हूँ, टू। और वेक्टर में क्या होता है, वेक्टर में एटलीस्ट थ्री डेटा चाहिए होता है, एक्स का, वाई का और जेड का। तो ये जब हम लोग इसमें डालते हैं तो क्या होता है, एक्स पे भी टू, वाई पे भी टू और जेड पे भी टू, ठीक है। और ये जो क्यूब है ये वन मीटर बाई वन मीटर नहीं है, ये टू मीटर बाई टू मीटर है, ठीक है। तो इसको हम लोग पॉइंट फाइव रखते हैं फ़िलहाल, पॉइंट फाइव, ठीक है। और अभी इसको अगर मैं करता हूँ वन, तो ये देखिए वन हो गया, क्योंकि इसको आपको पॉइंट से पॉइंट यहाँ से जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। ये हो गया टू, ये हो गया थ्री, ठीक है। तो ये तीनों एक्सिस में भी जा रहा है, एक्स में भी जा रहा है, वाई में भी जा रहा है और जी में भी जा रहा है। तो ये आइडिया आपको समझ में आ गया होगा आई गेस। हाँ, और क्या था, तो ये इसके बाद कलर्स में जाएंगे तो कलर्स में भी सेम चीज़ होगा। कलर्स में आप डालेंगे तो बेसिकली क्या होगा कि जो इसका कलर्स का जो कंपोनेंट है, हम्म, हाँ, जैसे यहाँ पे मान लीजिए कि रेड हो गया, ग्रीन हो गया, ब्लू हो गया, अगर अल्फ़ा है तो अल्फ़ा हो गया, तो इसमें क्या होगा टू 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 ऐसे ऐसे चला जाएगा। तो ये एक ही वैल्यू जो है जितने भी इसके जो एक्सिस हैं, जो डायमेंशन है, उसमें चला जाता है, ठीक है। <clears throat> वैसे ही आप बाकी को भी कन्वर्ट कर सकते हैं और कुछ खास प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। हाँ, मैं आपको बताता हूँ उल्टा अगर करना होगा तो, जैसे अभी हम लोगों ने क्या, हमारा डेटा था छोटा सा और इसको हम लोगों ने एक बड़े डेटा में ले गए तो ऑब्वियसली इसके पास स्पेस है तो इसमें आ गया, लेकिन अगर बड़े से छोटे में जाएंगे तब क्या होगा, वो एक चीज़ हम लोग ट्राई कर सकते हैं, जो कि हम लोगों ने ऑलरेडी किया। हम लोगों ने इंटीजर को बुलियन में कन्वर्ट किया, बुलियन बहुत ही छोटा होता है तो उसमें हम लोगों ने ट्राई तो किया है, बट मैं मान लेते हैं कि वेक्टर को कन्वर्ट करते हैं हम लोग स्ट्रिंग में या फिर बुलियन में, देखते हैं करके, ठीक है। तो आ, एक काम करते हैं, इसको डिलीट कर देता हूँ मैं और हम लोग क्रिएट करते हैं एक वेक्टर। वेक्टर इसमें क्या है, इसमें तीन वैल्यूज़ हैं एक्स वाई जी। तो इसका जो डेटा है क्या हम लोग बुलियन में डाल सकते हैं? यस, देखिए जा रहा है, और यहाँ पे ज़ीरो है इसलिए इसको समझ में भी आ रहा है। अभी जैसे इसमें तो कोई चेंज किया नहीं तो इसको मैं इसको मैंने वन पे कर दिया, ठीक है, या समथिंग लाइक दिस, 1.8 मीटर, लेकिन ये काम नहीं कर रहा क्योंकि फॉल्स है। अगर इसको मैं वन कर दूं तो ये काम करेगा, ठीक है। इसको अगर मैं टू कर दूं तो इसको कुछ समझ में नहीं आएगा कि टू की हो, टू होता क्या है भाई, ज़ीरो और वन ही समझता है इसको, ठीक है। तो इस तरीके से ये काम करता है। अगर मान लीजिए कि यहाँ पे मैं लेता हूँ पॉइंट्स, ठीक है, यहाँ पे काउंट है वन, सपोज़ यहाँ पे मैंने 28 पॉइंट ले लिया और इसको मैं थोड़ा सा आ, एक मिनट, थोड़ा सा इसको मैं रैंडमाइज कर रहा हूँ ताकि हम्म पोजीशन है, यहाँ पे हम लोग को देना पड़ेगा आईडी इंडेक्स, ठीक है, और इसको थोड़ा सा बड़ा किया, ठीक है। तो कुछ रैंडम पॉइंट्स यहाँ पे हैं। अभी ये जो काउंट है, इस काउंट को हम लोग कंट्रोल करना चाहें वेक्टर से तो कर सकते हैं क्या। इसको मैंने कनेक्ट किया, यहाँ पे वन है और इसको हम लोग बढ़ाते हैं तो ये कुछ तो हो रहा है <laughs> बट ये बहुत ही अनप्रिडिक्टेबल है, ऐसा हम लोग करना नहीं चाहिए। फाइव पॉइंट्स है, अभी दिख रहा है फाइव पॉइंट्स, सिक्स पॉइंट्स। ये देखने के लिए हम लोग यूज़ कर सकते हैं व्यूअर, चेक कर सकते हैं कि क्या चल रहा है। तो ये कहाँ दिखा रहा है, ऑटो पॉइंट्स के अंदर दिखाएगा, पॉइंट है तो इसको थोड़ा साइड करते हैं। तो व्यूअर में क्या दिख रहा है, सिक्स पॉइंट्स, ठीक है। आ, अब ये कन्वर्ट होने के बाद क्या दिखेगा, okay, points points position position, okay. फिलहाल सिक्स पॉइंट्स ही हैं, जबकि यहाँ पे मैंने सेवन किया है।
ये जब क्रॉस कर रहा है एट नाइन हो रहा है, तब ये एक पॉइंट ऐड कर रहा है। बहुत ही वियर्ड बिहेवियर है। तो इस तरह का जनरली हम लोग करते भी नहीं है कि हम लोग वेक्टर जो है वो <laughs> इंटीजर में डालें, बट एक सिचुएशन है और इसको अगर आप इंस्पेक्ट करना चाहें तो इंस्पेक्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं कैसे इफेक्ट कर रहा है। बट आई होप कोई जो आइडिया है वो आपको समझ में आया होगा कि आप एक डेटा को दूसरे डेटा में कन्वर्ट कर सकते हैं और आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना, ध्यान सिर्फ ये रखना है कि डेटा जो है वो उसका साइज़ क्या है, ठीक है, उसके अंदर कितना होल्ड करने की कैपेसिटी है। तो जब हम लोग कन्वर्ट करते हैं तो हम लोग यही चीज़ चेक करते हैं कि क्या ये होल्ड कर पाएगा, या अगर आपको चाहिए कि हाँ उसमें आपको वैसा ही डेटा चाहिए, आपको थोड़ा सा ट्रंकेट करना है तो इंटेंशनल भी हो सकता है। और कभी-कभी हम लोग गलती से कर देते हैं, वो समझ में नहीं आता, तो फिर आपको पता होना चाहिए कि हो क्या रहा है, ठीक है। आई होप कि ये आपको समझ में आया होगा। Thank you so much for watching this video and see you next time. Bye bye.